अवनाचल प्रदेश में हैं और अवनाचल प्रदेश को एक अच्छा बजट मिला है इस बार year of youth अवनाचल प्रदेश में बीजेपी की सरकार है और पहड़ी राज्य है जहां पे हजारो किलोमेटर की जो सहरत लगती है वो चीन से लगती है इंटरनेशनल बॉर्डर है अवनाचल प्रदेश में 40,000 के करोड के करीब इस साल का बजट रखा गया है जिस बजट को पास किया दो हजार क्रोड से भी ज्यादा एजुकेशन को रखा गया और काफी इंफरस्ट्रक्टर को लेके इस पे जोर दिया जाएगा पेमा खांडू जो आट साल से यहां चीफ मिनिस्टर है उनाचल प्रदेश में चीन से सटा कुरुंकुमे है और कोलो रियंग के 21st कोलो है वो हमारे साथ हैं पाने तार्म जी जो पाने तार्म जी से हम जानेंगे बजट को लेकर उनाचल प्रदेश में की सबसे ते भले है सबसे इस बज़े में जो है भी कतम हो गया और जो बजट जो इस वर जो लाया है हमारे पेमा खानुजी के सरकार और हमारे फिनांस बिनिसर डपटीचिप बिनिसर जो लाया है वो एक बहुत अच्छा बजट लाया जो पीपल फ्रेंडली डवल्मेंट औरेंटेड बजट लाया है और इस वर जो ब सेक्टर्स हो हैल्फ सेक्टर्स हो मुनिकेकशन हो यह तुरिज्यम हो एंगरिग अल substituto का हो sports and youth切ệर का हो सब सेक्टर को बहुत अच्छा से इसमें तच किया गया इसमें सामिल किया गया है और सबसे अच्छा बात यह है कि इस बार जो है आर यार उस इूट जो डिकलर किया गए है बजित में हो मतलब एक कि जितना बी जो यूट को कंसंत्रेट डेगा इस पर और यूट के लिए काम करेंगे इस सल जो ये जो बजित में तो मेलने जो हमारे यहां पर आज की दिन में पहुत सा जो एजुकेटिट इई यूट्स है और उन एजुकेटिड यूट्स के लिए यहाँ पे जो एजुकेशन सेक्टर्स का तो ही ही है तो हर सेक्टर्स में है उसके बाद यहाँ पे जो हमारा जो परा लिखा लोग को तो उसको मौका दिया गया है अगर वो कहीं प्रिमेर इंस्टिट्यूट में जैसे की IIT में या फिर कहीं अगर उनको एडमिसिन लेना है अगर एडमिसिन मिल भी गया तो 100% गर्मिन से उसको फैनेंस कर देगा तो वैसे ही जैसे कि कोई पाइलोट बनना चाहता है तो उसके लिए भी हमारा इस बजिट में कम से कम 10 लोगों को उसको जो कमर्शल पाइलोट लाइस करने के मदद करेंगे और जैसे वैसे ही जैसे जो मर्चन नवी में उसमें भी यहां पे बजट में क्लेरली मेंसिन है कि जो हमारे बच्छे जो हमारे यूट्स जो इंट्रस्टेड उसको 10 लोगों को हमारा मर्चन नवी ऑफिसर बनाएंगे तो इसका मतलब यह हुआ कि यूट्स जो है हमारा नेशन का बविस है हमारा डेश का बविस है तो यूट्स का कंट्रुविशन से डेश का जो डेवलिमेंट सेफ जो है वो बहुत निव हाइटक पहुंचा सकते है और का चेंज ला सकता है तो इसलिए जो यूट्स का जो इंपोर्टन्ट रोल इन सेंड़न नीशन तो उसको बहुत इंपोर्टन्ट धिया गया है इस बर और अगर हम हम इस्पॉर्स सेतन में डेखींगे तो इस्पॉर्स में तो आप देखिए हमारा अरुनाचल प्रडेश में बहुत सा जो रख़ा गए है हमारे यहाँ पे कि स्तेट में हर साल यह जो है एक ओलिम्पिक और्गनाइज करेगा स्टेट का स्टेट लेवल का ताकि जो हमारे स्टेट जो में जो यूडस है जो एसपोर्स में गेम्स में बहुत टैलेंट है उसको प्रिप्यर कर सकें कि तूट विर है फिर कोचिंग जो स्पोर्स कोचिंग जो बैस अफ दे बैस कोचिंग दिया जा रहा है इस बार देने के लिए कहा गया है एंड इन हर स्पोर्स परसन को जो एक मेंटर फैसलिटी जो कोचिंग भी दिया जाएगा तो इस तरह हम स्पोर्स को बहुत आगे बरा ले जा सकता है तो अभी हमारा यहाँ पर आप देखेंगे कि हमारा अरवनाचल में बहुत से जो स्पोर्स यूट है जो टेलेंटेड है कि इंटरनेशनल गोल मैडलिस है, इंटरनेशनल सिल्वर मैडलिस ब्राउज मैडलिस है तो फिर हमारा जो नेशनल लेवल का तो बहुत से हई है, सर्टिपिकेट्स लेने वाला, तो अगर उसको हम और अच्छा से इंकरेज करता है, और फैसलिटी उसको देता है, कोसिंग करता है, तो जरूर ऑलिम्पिक में वो भाग ले सकता है, पाटिस्पेट नेशन को वो सकता है, तो इसके तहट जो सरकार ने बजट में यह फैसला किया है, और इसमें आने वाले पांस सालों में 25,000 जो एजुकेटेट यूट से उनको जोब अपरच्वनिटी दिया जाएगा, तो उसमें किसी हमार यूट से उसको ट्रेनिंग दिया जाएगा, जो उनका जो इस स्कीलिंग है, उसको डेवलोग करने के लिए उसको ट्रेनिंग दिया जाएगा, त्रेनिग देने के बाद अगर वो अपना सरकार में अगर वो अपरच्वनिटी लेता है, जो एबज़ूर्ब हो जाता तो अच्छा है, अगर नई भी होता है, तो कहीं कमपनी में वो करने के लिए कुछ बिजनेस हा दिन डियल उफाडिया सलमन यह जना जिसमें लोग जो अपना से मतलब कि उसमें खराफ हो सकता है वैसे ही आदर जो इंप्लिमेंट जनरेशन का है कि ऐसे आपको देख रहा है आप देखे होंगे हमारा यह पहमा कन्वजी के नए तर्फ में ज जो स्टेट का जो स्टफ सेलेक्शन बोर्ड जो लाया गया है वह बहुत इंपोर्टन वो काविले तारिफ है इसके जरीए आज हमारा यूर्ज जो है बहुत से लोग अपरचुनिटी लिया और काफी लोग हजारों लोग जो है सर्विस में अबजर्बी हो गया तो इस तर यह लगता है आपको दो जार करोड से कुछ डेवलोपमेंट एजुकेशन जेक्टर को इंपरसेक्श्चर को ब्लूम किया जाए देखिए एजुकेशन जो है बहुत इंपोर्टन है और जो जो हमारे दूर दरस में जो जिसमें जहां फैसलिटीट नहीं है तो इसको इस बर फैसलिटीट दिया जाएगा और खास करके अभी जो है हमारा जो माने निमो की मंतरी फेमा कंडू जी और हमारा जो एजुकेशन मिनिस्टर पीडी सोना जी वो एजुकेशन को बहुत आगे ला जाएगा मुझे पूरा बिश्वास है और एजुकेशन में चाहे वो हार बहुत फाइडा भी लेगा तो आप क्या कहेंगे सर इसमें जो टूरिजम की पोटेंशल है आपके अरिया में चाहे बरफ पारी बोलो या सबसे ज़्यादा बारिश बोलो चेरा पुंजी के बाद कहते हैं कि अगर रिकॉर्ड किया जाए तो इतनी ज़्यादा सबली दामे होमस्टेश यह सब पॉलिसी को लेकर आप क्या क्या देखिए इसको बजित में भी रिफ्लेक किया गया है कि इस बर जो है जो एक कि हमारा जो लोकेल जो हमारा इस जो अच्विटी डूट से और उनको भी एक जो अपरचुनिटी दिया जाएगा तो इसमें आप देखिए अगर अरुनाचल में तो ऐसे आपको पता है कि बहुत सुन्दर है हर जगह अगर आप पहार में जाएंगे तो फ्रेश पहार मिलेगा देर उसके बद उसके बद और उपर जाएगा तो आपको बरप मिलेंगे जो कि बहुत बहुत इंपोर्टिन रहे तुरिस पॉंट अव उसको तुर, जो तुरिस लोज़त ही है उसके बाद हम इस टे का इस बरबर जो आपते बज़ित में कहा गए बहुत अच्छा है बहुत अच्छा है और जहां-जहां जैसे कि अगर हम अपना कहें तो अपना जो consistency में हमारा तुरिस को बहुत potential है अगर हम कोलोडियं शरली द एक है कि एक नेच्रिल जो इस्तोन से बनावा गेट है आप बड़ा बड़ा इस्तोन है उसे एक गेट बनता है वहाँ लोग पार कर सकते है उसके बाद आप जो इस्तोन से ही एक बड़ा एक होल है और जो वहाँ से जो हमारे यहाँ जो मक्की होगा रहा है क्या क्या हो सब मतल ज़नोलेक चुन्श नेवनाक गर्रेट अब फम round लोन prá faced फोप पूरा हर समन अभ़ी है आपको इदुन के लगए बह अच्छा चीज देखने को मिलेगा यह उसका सेप्पत्तर है गोपकिस singularि होगा correlate लेकिन वह इसका वेट जो है इतना छोटा होने से भी वह पांच केजी, छे केजी का वेट होगा, तो इसका जो हर चीज देखने के लिए है